बच्चों, हम आज हम पढ़ने वाले हैं Indian weavers. इंडियन मतलब भारतीय और वीवर्स मतलब बुनकर, भारतीय बुनकर के बारे में पढ़-, पढ़ने वाले हैं। लाइफ के तीन हिस्सा होता है, एक जो नवजात बच्चा जन्म लेता है, दूसरा जब शादी होता है और तीसरा जब वो मर जाता है। उस, उन तीनों स्टेंजा को अच्छे से समझाने का प्रयास कर रही है sarojini naidu एक बुनकर के, बुनकर की तरह, एक बुनकर के पॉइंट ऑफ व्यू से। कैसे एक बुनकर जो होता है, बुनकर जो होता है वो बच्चे के कपड़ा भी सिलता है और जब किसी के उस बच्चे का शादी होता है तो भी सिलता है उस कपड़ा, और जब वो मर जाता है तो उसके लिए भी कफन वही सिलता है। तीनों काम Indian weavers ही करते हैं। आइए पढ़ते हैं। Weavers weaving at break of day. Weavers बुनकर बुन रहा है, कब बुन रहा है? At a, at break of day, यानी भोर के समय, सुबह सुबह सुबह। Why do weave a garment so gay. तब sarojini naidu जाती हैं और पूछती हैं कि why do you weave a garment so gay, तुम क्यों बुन रहे हो एक, एक कपड़ा सो गाय, इतना बढ़िया, गाय मतलब होता है खुशमिजाज, अच्छा है ना, इतना अच्छा कपड़ा तुम क्यों बुन रहे हो। और साथ ही साथ ये भी कहती हैं कि तुम इस कपड़े का जो बुन रहे, इस कपड़े को जो बुन रहे हो वो ब्लू कलर का है, और ऐसा, ऐसे ब्लू कलर का है जैसे हॉल्कन वाइल्ड एक प्रकार का पक्षी उसके विंग की तरह है, पंख की तरह है। ब्लू एक ऐसा कपड़ा बुन रहे हो जैसे तुम हल्कोन वाइल्ड के पंख की तरह है। We, we weave the robes of a newborn child. तो एक वर्ड में जाके जवाब देता है बुनकर कि हम जो हैं वो नए बच्चे के, नवजात बच्चे का वस्त्र को, वस्त्र को वीव कर रहे हैं, यानी सिल रहे हैं। sarojini naidu फर्स्ट स्टेंजा में sarojini naidu लिखा गया एक खूबसूरत सा कविता है। फर्स्ट स्टेंजा में sarojini naidu उनसे पूछती हैं कि why do you weave a garment so gay, इतना तुम अच्छा जो वस्त्र क्यों, क्यों सुन रहे हो। और blue as the wing of a falcon wild, जैसे ब्लू कलर का तुम इतना बढ़िया वस्त्र क्यों, क्यों बुन रहे हो। तो एक वर्ड में जाके जवाब देता है Indian weavers, भारतीय बुनकर, कि हम इसलिए बुन रहे हैं क्योंकि नए बच्चे का जन्म हुआ है, उसके क-, वस्त्र को हम बुन रहे हैं। आते हैं सेकेंड स्टेंजा में, कहता है weavers weaving at fall of night. Weavers फिर बुन रहा होता है, कब बुन रहा होता है? फॉल ऑफ नाइट, यानी संध्या के time. Why do weave a garment so bright. फिर से sarojini naidu जाती है और पूछती हैं कि इतना चमकीला वस्त्र तुम क्यों बुन रहे हो। Like the plumes of a peacock purple and green, like the plumes of a peacock purple and green, like the किसकी तरह? पीकॉक के पंख की तरह, है ना, पर्पल और ग्रीन, जैसे पीकॉक का पंख होता है पर्पल और ग्रीन, उसी तरह तुम कपड़े को भी क्यों बुन रहे हो।
तो फिर बुनकर कहता है वी वीव, हम बुन रहे हैं क्या, the marriage veils of a queen, उस रानी के, रानी के घूंघट, घूंघट को हम बुन रहे हैं, सिल रहे हैं, ठीक है। तो सेकेंड स्टैंजा में हम यही, यही सीखे sarojini naidu द्वारा लिखा गया एक कविता, जिसमें <clears throat> वीवर्स संध्या के टाइम बुन रहा होता है। उस टाइम sarojini naidu जाती हैं, पूछती हैं कि इतना ब्राइट, इतना चमकीला कपड़ा तुम क्यों बुन रहे हो, और कैसा कपड़ा, जैसे पीकॉक के पंख की तरह, है ना। तो फिर से इंडियन वीवर्स कहता है कि हम इसलिए बुन रहे हैं क्योंकि एक लड़की का शादी है, उसके घूंघट को हम बुन रहे हैं। थर्ड स्टेंजा में आता है weavers weaving, weaving solemn and still, weavers weaving, फिर से वीवर्स बुन रहा होता है सोलमन एंड स्टील, गंभीर, सोलमन मतलब गंभीर और शांत, है ना। What do you weave in the moonlight chill, फिर से sarojini naidu जाती हैं और पूछती हैं कि तुम क्या बुन रहे हो, what do you weave in the moonlight, रात्रि के समय में, एकदम मून लाइट के समय में, चिल, ठंड, ठंड में क्या बुन रहे हो। वाइट कपड़ा as the feather and white as a cloud, जैसे किसी का पंख हो, एकदम बहुत सारे जो पक्षियाँ होती हैं उनके जो, जो पंख होती हैं वो वाइट कलर की ही होती हैं। कहते हैं white as the feather, white as the feather, जैसे किसी का पंख, पंख हो, and white as a cloud, और उजला जैसे बादल हो। We weave a dead man's funeral shroud, तो एक वर्ड में जवाब देता है इंडियन बुनर्स, इंडियन बुनकर्स कि हम बुन रहे हैं एक, एक आदमी के, एक डेथ मैन्स फुनरल श्राउड, एक आदमी के श्राद्ध के लिए श्राउड यानी, यानी कफन, है ना। तो थर्ड स्टेप में हम यही सीखे कि वीवर्स फिर से बुन रहा होता है एकदम स्टील और शांत। फिर से sarojini naidu जाती हैं, पूछती हैं कि तुम मूनलाइट में क्या बुन रहे हो, तो वो फिर से जो, और ऐसे बुन रहे हो जैसे कि एकदम फीदर हो, मतलब किसी का पंख हो, एकदम उजला उजला बुन रहे हो, है ना। तो फिर से इंडियन वीवर जवाब देता है कि हम एक आदमी के, आदमी के फुनरल श्राउड बुन रहे हैं, यानी कफन के, अंतिम संस्कार के लिए कफन को बुन रहे हैं। इंडियन वीवर्स, भारतीय बुनकर, sarojini naidu द्वारा लिखा गया एक खूबसूरत सा कविता है, इसमें लाइफ के तीनों स्टेज के बारे में खूबसूरत तरीके से बताया गया है। धन्यवाद।